अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मोहतरम, सवाल ये है कि मजबूरी के तहत जहाँ आदमी मजबूर हो जाता है वहाँ रिश्वत आदमी मजबूरी में देता है, तो क्या वहाँ पर बैंक का जो ब्याज पैसा होता है वो दे सकता है कि नहीं दे सकता? उसके बारे में बैंक में जो ब्याज पड़ा रहता है उस ब्याज को मजबूरी के तहत घूस में रिश्वत दे सकता है, क्योंकि बगैर उसके कोई चारा नहीं है। जब तक घूस देंगे नहीं जब तक काम मेरा बनेगा नहीं, और मेरा जायज़ काम है, मेरा हक काम है, मेरा वो चीज़ जायज़ है मेरे लिए, और वहाँ पर हमको वो चीज़ लेना है तो मजबूरी में हम घूस देंगे, तो घूस देने के लिए बैंक का जो ब्याज का पैसा होता है वो ब्याज वाला पैसा दे सकते हैं, क्योंकि अक्सर हमने सुना है कि हराम काम में के लिए हराम पैसा ही लगा दिया जाए ज़्यादा बेहतर है।
भाई साहब का सवाल ये है कि बहुत सारी जगहों पे जहाँ घूस देना पड़ता है कोई काम करवाने के लिए, तो वहाँ पे सूद का पैसा लगा सकते हैं कि नहीं लगा सकते हैं? और आखिर में भाई साहब ने कहा कि हमने कहीं सुना है कि कहीं हराम का मसला हो तो हराम का पैसा वहाँ पे लगाना चाहिए। तो ये जो आखिरी बात आपने सुनी है ना, ये गलत बात है। ये कुरान हदीस में कहीं नहीं है कि कोई हराम तौर से किसी को देना पड़ जाए तो वहाँ पे हराम पैसा ले जाके लगा दो, ऐसा बिल्कुल नहीं। हराम पैसे को आप हाथ नहीं लगा सकते। हराम पैसा आप क्यों ले लेंगे किसी का? और ये जो सूद का मसला है तो बहुत ही ख़तरनाक मसला है। कुरान हदीस में इसकी कोई गुंजाइश ही नहीं है। और सूद के बारे में जो असल हुक्म है कुरान का, आप देखें सूरह बकरा सूरह दो आयत नंबर टू सेवन नाइन, बहुत ही वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला ने कहा है। अब यह है कि आंखों पे पट्टी पड़ी हो या मसलहत के नाम पर इंसान जो है मादा परस्त हो जाए, माल का लालची हो जाए तो अलग बात है, वरना कुरान की आयत आप पढ़ेंगे तो बहुत ही अपने आप में वाज़ेह। अल्लाह फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह, ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा, सूद की जो रकम है यानी आपके असल पैसे से आगे जो सूद है उसको छोड़ दो, इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो। तो ये हुक्म है सूद के बारे में कि उसको छोड़ देना, हाथ नहीं लगाना उसको। फरमाया फ़इल्लम तफ़लू फ़ाज़नू बिहर्बि मिनल्लाहि व रसूलिही, अगर तुम इसके लिए तैयार नहीं हो तो अल्लाह उसके रसूल से जंग करने के लिए तैयार हो जाओ। व इन तुबतुम फलकुम रुऊसु अम्वालिकुम, कि अगर तुम तौबा कर रहे हो तो तुम्हारा जो रास माल है, अपना माल है, वही तुम्हारा है बस। ला तज़लिमूना वला तुज़लमून, ना तुम किसी पर जुल्म करो ना तुम पर जुल्म किया जाए। यानी अपने असल पैसे से बढ़ा के किसी से लोगे तो ये जुल्म हो जाएगा, और तुम्हारा हक कोई ले लेगा तो ये तुम पर जुल्म हो जाएगा। ना ज़ालिम बनो ना मज़लूम बनो। तो सूद के बारे में असल जो शरीयत का हुक्म है वो ये कि उसको लेना ही नहीं है। हमारे यहाँ, हमारे मुआशरे में ये चीज़ आम हो चुकी है कि सूद लेना है, ऐसा लग रहा है कि लेने में कोई मसला ही नहीं है, यानी सूद तो लेना है। अब दूसरा सवाल ये उठता है कि उसको खर्च कहाँ करना है। हमेशा जब भी कोई सवाल उठाता है तो ये सवाल उठाता है कि सूद की रकम कहाँ लगाएं, जबकि पहला सवाल ये होना चाहिए कि सूद ले सकते कि नहीं ले सकते। भाई शरीयत ने सूद लेने की इजाज़त नहीं दी है। शरीयत ने ये नहीं कहा, कुरान हदीस में ये नहीं कि सूद का पैसा खुद ना खाओ कहीं और लगा दो। भाई शरीयत का हुक्म है सूद का पैसा लेना ही नहीं है। चुनांचे शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का जो फतावा है, मजमुआ फतावा जो छपा है, उसमें शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का बहुत ही वाज़ेह तौर पर फतवा है कि सूद का पैसा आप हाथ ही नहीं लगा सकते, सूद का पैसा आप रिसीव ही नहीं कर सकते।
तो असल बात यह है कि सूद का पैसा आपको नहीं लेना है, आपको इस्तेमाल नहीं करना है, जिसका है उसी को देना है, बैंक वाले का बैंक को देना। आप क्यों लेंगे भाई? हाँ, कुछ लोग कभी-कभी इस तरह के बहानेबाजियाँ पेश करते हैं कि बैंक में छोड़ देंगे तो ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, दुनिया भर की बातें। तो उसका दूसरा हल ये है कि अगर कोई ऐसी दिक्कत है, कोई ऐसा मसला है, हालांकि ऐसा कुछ होता होता नहीं है, लेकिन अगर ऐसा कोई मसला है भी तो वो पैसा आप ऐसी जगह लगा दें जहाँ पे किसी की जान बचाने का मसला हो। क्योंकि शरीयत में जो हराम चीज़ें हैं ना, जिनका खाना हराम है, तो अगर उसको कहीं लगाने की मिसाल मिलती है तो फिर वही एक मिसाल मिलती है कि जहाँ पे किसी की जान जा रही है, जैसे सूअर हराम है, आप नहीं खा सकते हैं, लेकिन ये कहा गया भाई जान बचाने का मसला है तो आप सूअर खा सकते हैं। इसी तरह से जान बचाने का मसला हुआ तो शिर्क की भी इजाज़त है, ज़बान से, दिल से नहीं। ज़बान से अगर आदमी जान बचाने के लिए शिर्क भी कर दे तो उसकी गुंजाइश है। तो सूद असल में किसी और का पैसा है। आप सूद लेने का मतलब आप किसी और का पैसा ले रहे हैं, ये बिल्कुल ऐसे ही जैसे चोरी करना। फ़र्क ये है कि चोरी में सामने वाला राज़ी नहीं होता, इसमें राज़ी होता है, लेकिन दोनों में ये बात मुश्तरक है कि आप दूसरे का पैसा हाथ लगा रहे हैं। तो किसी और का पैसा लगाना ये हराम और नाजायज़ है। आप किसी भी वजह से पैसा ले रहे हैं, चाहे भले सामने वाला राज़ी हो, लेकिन दो लोगों के राज़ी होने से हराम चीज़ हलाल नहीं हो जाती। भाई एक लड़का और लड़की दोनों राज़ी होकर ज़िना करें, इसका मतलब नहीं है कि वो जायज़ है, इसका ये मतलब नहीं कि वो जायज़ है। जो चीज़ हराम है वो हराम है, चाहे रजामंदी से हो चाहे ज़बरदस्ती हो, हराम है। अब ये ज़िना चाहे रैप की शक्ल में हो, चाहे मतलब लब और प्यार मोहब्बत के नाम पर हो, किसी भी सूरत में वो हराम तो हराम है। और इस्लाम में इसके लिए दोनों के लिए एक ही सज़ा है। अगर कोई रेप करता है किसी लड़की का, उसके लिए भी सज़ा मौत है, और दो लड़का लड़की राज़ी होकर, अगर लड़की शादीशुदा है लड़का शादीशुदा है, ये राज़ी होकर ज़िना करते हैं तो भी दोनों के लिए सज़ाए मौत है। तो अगर कोई चीज़ हराम है तो दो लोगों के राज़ी होने से वो हलाल नहीं हो जाएगी। तो ये जो सूद है ना, ये हराम है। अगर सामने वाला आपको दे रहा है, इसका मतलब नहीं कि आप उसको ले सकते हो। तो असल चीज़ ये कि सूद को हाथ ही नहीं लगाना है। अब अगर किसी तरह का कोई अंदेशा है, कोई मसला है, तो फिर जो दूसरी शक्लें हमको मिलती हैं, दूसरी मिसालें मिलती हैं कि भाई यहाँ पे हराम को हाथ लगाने की इजाज़त दी गई जहाँ किसी की जान बचाने का मसला है। तो ये चूँकि आप किसी और का पैसा हाथ लगा रहे हैं तो इतनी गुंजाइश हो सकती है कि भाई किसी की जान का बचाने का मसला है, आपने हाथ लगा दिया। ये जैसे मिसाल के तौर पर कोई आदमी बेहोश है, तड़प रहा है, उसको पानी की ज़रूरत है, अब सामने एक घर है, अब बगैर इजाज़त के आप घर में नहीं घुस सकते, लेकिन अगर आपको लगता है कि उसको पानी पिला देंगे उसकी जान बच जाएगी, तो आप ज़बरदस्ती घर में घुस के और पानी निकाल के उसके फ्रिज से या उसके घर से पानी ला के उसको पिला सकते हैं। यानी अगर वो घर वाले नहीं जाने देते तो आप थोड़ा सा ज़बरदस्ती भी करते हैं किसी की जान बचाने के लिए, तो इसकी गुंजाइश है। तो असल में जान बचाना एक ऐसा काम है ना, उसके लिए बहुत सारी पाबंदियाँ ख़त्म हो जाती हैं। अभी देखिए, आप किसी लड़की को आप हाथ नहीं लगा सकते, हाँ, किसी को छू नहीं सकते। एक लड़की जो आपकी माँ बहन नहीं है, जिससे शादी आपके लिए हलाल है, उसको आप देख भी नहीं सकते हैं। लेकिन मान लीजिए कि एक बिल्डिंग में आग लगी हुई है, अब कोई लड़की जल जाएगी, आप नहीं बचाएंगे तो उसको देखना तो दूर की बात है, उसको आप हाथ में उठा के लाके बाहर कर सकते हैं, क्योंकि उसकी जान बचाना मकसूद है। तो जब जान बचाने की बात आती है ना, तो वहाँ पे बहुत सारी पाबंदियाँ ख़त्म हो जाती हैं। तो जो सूद का पैसा है उसके बारे में असल हुक्म है कि आपको हाथ ही नहीं लगाना है, उसको छोड़ देना है, जिसका पैसा है उसको दे देना है। जैसे चोरी का माल है, आपने किसी से चुराया है, तो अब ये फतवा नहीं पूछेंगे कि हमारे पास चोरी का माल है, इसे रिश्वत में दे सकता हूँ कि नहीं, हमने इतना पैसा चुराया था फलां को जगह लगा सकता हूँ कि नहीं। अरे भाई, आपने पैसा चुराया था तो जहाँ से चुराया था उसको वापस करो। ये नहीं कि वो पैसा चोरी के पैसा मैं कहाँ लगा दूँ, मस्जिद में लगा दूँ, मदरसे में लगा दूँ, गरीब को दे दूँ, सड़क बनवा दूँ, या अरे कुछ नहीं करना, आपने जहाँ से चुराया उसको वापस करो। तो ऐसे सूद का पैसा है, आपने जहाँ से उठाया है उसको दो, इधर उधर लगाने का मत सोचो। और अगर किसी तरह का कोई अंदेशे की बात करते हैं, जो बहानेबाजियाँ करते हैं कि Bank में छोड़ देंगे तो वो ले जाके हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर लेंगे, ये कर लेंगे, दुनिया भर की कहानी सुनाते हैं। तो अगर वैसा कोई अंदेशा है तो फिर आप जो है किसी की जान बचाने के उसमें लगा सकते हैं। शायद इस जगह लगाएं तो शायद अल्लाह के यहाँ जवाब देना आसान हो, वरना अल्लाह के यहाँ तो जवाब देना पड़ेगा कि हमने सूद लेना ही हराम किया था, क्यों लिया? कुरान ने तो लेना ही हराम किया, ये थोड़ी कुरान ने कहा है कि सूद ले लो और खुद ना खाओ, किसी और को खिला दो। ना ना ना, सूद लेना ही हराम करार दिया है। और ये बात अच्छी तरह से जहन में रख लें कि हम लोग ये समझते हैं कि अगर सूद हमने लिया Bank से और किसी और को दे दिया तो वो सूद खा रहा, हम नहीं खा रहे हैं। अरे भाई, सूद हम खा रहे हैं। अगर हमने Bank से सूद लिया और हमने किसी और को दिया तो वो सूद नहीं खा रहा, सूद हम खा रहे हैं। मिसाल के तौर पर मैंने किसी के यहाँ से पैसा चोरी किया, दस हज़ार चोरी किया, चोरी करने के बाद मैंने किसी फ़कीर को दे दिया, तो चोर फ़कीर नहीं और चोर मैं हूँ। तो मैंने चोरी किया, वो चोरी किया हुआ माल मैंने किसी फ़कीर को दे दिया, उसका क्या कसूर है? कसूर तो मेरा है, चोर मैं हुआ, चोर वो नहीं हुआ। तो ऐसे Bank से सूद का पैसा मैंने निकाल लिया, अभी सूदखोर मैं हुआ, अब मैंने किसी को गिफ्ट कर दिया या किसी को दे दिया तो वो बेचारा सूदखोर नहीं, सूदखोर तो मैं हूँ। अल्लाह के यहाँ इसका जवाब देना पड़ेगा, तुमने सूद क्यों खाया, तुमने सूद क्यों लिया? तो अगर तुमने कहीं सड़क बनवाने के लिए लिया, किसी गरीब की मदद करने के लिए लिया, तब तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा इसका जवाब देना। अलबत्ता अगर किसी की जान बचाने के लिए आपने लिया है तो शायद जवाब देना आसान हो, शायद अल्लाह के यहाँ जवाब आसान हो जाए कि किसी की जान बचानी थी और जान बचाने के लिए बहुत सारी गुंजाइशें हमें नज़र आती हैं, इसलिए हमने जान बचाने के लिए हाथ लगा दिया, तो शायद मामला आसान हो, वरना अगर जान बचाने के अलावा कहीं और लगाया पैसा तो बड़ा मुश्किल होएगा इसका जवाब देना। इसीलिए शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का फतवा यह है कि आप सिरे से ले ही नहीं सकते, यानी किसी भी मामले में सूद का पैसा आप नहीं लगा सकते। तो ये जो भाई साहब कह रहे हैं ना रिश्वत में लगाना, अरे भाई रिश्वत वो कोई भी हो, आप सूद का पैसा नहीं लगा सकते। ये बिल्कुल ऐसे है ना कि मतलब कहीं रिश्वत देना है तो किसी घर में चोरी करके रिश्वत दे सकते हैं। तो जैसे चोरी करने में किसी और के माल को आप लेते हैं, ऐसे सूद में भी किसी और के माल को लेते हैं। भाई आपका लाख रुपया है, लाख से बढ़ के जो मिल रहा है वो आपका नहीं है, वो कोई और आपको दे रहा है, वो आपका इन्वेस्ट भी नहीं है। चोरी में और सूद में फ़र्क ये है कि चोरी ज़बरदस्ती या चुपके से आप कहीं से ले लेते हैं दूसरे का माल, और यहाँ पे क्या होता है उसको पता होता है, वो राज़ी होता है और वो अपना माल आपको दे देता है, बस यही फ़र्क है। लेकिन दोनों में ये बात मुश्तरक है कि आप दूसरे का माल ले रहे हैं, दूसरे का माल लेके कहीं और लगाना ये सिरे से हराम और नाजायज़, इसकी कोई गुंजाइश नहीं। तो ख़ुलासा ये है कि रिश्वत के नाम पे आप सूद का पैसा इस्तेमाल नहीं कर सकते। उम्मीद है कि आपका जवाब मिल गया होगा।